नमस्कार दोस्तों मेरे यूटूब चैनल राज MTD में आपका स्वागत है अभी-अभी मुझे सिवरामपूरा से जिम्नाराम जी लट्याल है इनके यहां से एक रेस्क्यू को लाया है आप देख सकते हैं इनका घर है और करके बातरूम के अंदर एक इनका कहना है साप है दोस साप मुझे नजर आगे एक बेबी कोबरा है बने रहे हमार साथ इसको रेच्क्यू करते हैं और दूर ले जागे जंगल में छोडेंगे का या। कर दो आज है कि अब शब्सक्राइब जो अगयान। कि अगयान। यूझा इड़े वज खो खेंग यूजादी आई ऑजा तेपल है कि बख़ेड़ यूजादी अगयात आप देख सकते हैं दोस्तों जिस कोब्रा को मैं रेस्क्यू करने के लिए आया था उसको करीब करीब मैंने रेस्क्यू कर लिया बेबी कोब्रा करीब दो महीने का यह साफ हो सकता है और मेरे पहुंचने तक घरवालों ने करीब दो बंते तक इसको धरवाजा बंद करके अंदर रखा और अच्छा रहा घरवालों ने मुझे कोल कर दिया इस तरीके के साफ बड़े खतरनाक होते हैं इसमें नीरो टॉक्सिक नाम का जहर पया जाता है इस तरीके का साफ अगर क मैं बहुत से जानकार या डे चुका हम फिर भी अगर किसी को साफ के बारे में या किसी बही साफ के बारे में ज्यादा जानकर सब्सक्राइब मेरे चैनल हूद बंग को कि कि ए एव कि कि ए कि इर मौ पर गल, कर मैं वावाम को पाल न न न पह रो है हुआ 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 है कि यह अब कि आप देख सकते हैं दोस्तों। जिस कोगर Tell me रेश क्यूड के लिए तो मैंने सई सलामत सक्यू कर लिया और इसको दूर ले पर जगल से चाहART के शाबनार नेना के जो अभी कुछ देर पहले मैंने शिवरामपुरा से चिमनराम जी लट्याल के वहाँ से जो बेभी कोबरा रेश्ट्यू किया था इसको इसके नेचर में रिलिस कर रहा हूँ दोस्तों बने रही है हमार साथ अच्छा दोस्तों मैंने इसको इसके नेचर में रिलीस कर दिया है मिलते हैं नेफ्ट वीडियो में किसी डरेवे परिवार की हेल्प करते हुए किसी रेप्टाइल की जान बचाते हुए तब तक के लिए स्वस्त्रे साउधान रे मस्त्रे जे हिं जे भारत वंदे मातरम जे करेंगर के दिली में का जेडियो में डेड़ी flow कि घुएरीउ खटीं